कम बजट में यॉर्प में ग्रीस इटली या रुपब्लिक में सेर सुनने में अजीब लगता है लेकिन ये संभव है यूरो रेल के साथ मिलकर आया है ऐसा पाकेज जो आपको गर्मी के छुटियों में देगा exotic holiday destinations वो भी आपके बजट में पिछले कुछ सालों में गर्मी के छुटियों में विदेशों का रुख करने वाले भारत्य सैलानियों की तादार लगातार बढ़ रही है इसका एक कारण अगर भारत की तंदरुस्त होती economy है तो दूसरा कारण travel कंपनियों के budget tour package भी अब आप खुद ही सोचिए अगर आपको Greece, Italy और Czech Republic एक साथ घूमने का मौका मिले और आना जाना, रहना और साइट सेंग मिला कर इसमें खर्चाए मातर पचास हजार रुपे तो भला ये सोदा क्या बुरा है चेक, प्राग, उसके साथ बुलगारिया, उसके साथ इटली और उसके साथ ग्रीस ये एक package हम flexi package बना देते हैं जिसमें एनिवेर बिट्वीन डेज और 21 डेज का package दे देते हैं बड़ी संख्या में टोर ऑपरेटर्स, इंदनों यूरो रेल पासस का सहारा ले रहे हैं यानि महंगे होटेल्स में रुखने की जगा, आप रात को यूरो रेल में एक destination से दूसरे destination तक का सफर तै करेंगे आराम से सोते हुए और दिन में होगी sightseeing अगर आपके उम्रे 26 साल से कम है तो यूरो रेल में सफर करना आपके लिए हो सकता है और भी अस्ता विकले जाएतर होटेल्स और म्यूजियम्स आपको यूरो रेल के यूट पासफ़र अच्छा खासा डिसकाउंट भी देंगे अब देखते हैं कि ग्रीस, इटली और चेक रिपबलिक के हुपसूरत नजारों का मज़ा यूरो रेल में घूम्टे हुए लेने के लिए आपको कहां कितना खर्च करना होगा रिटर्न टिकेट पर प्रतिव्यक्ति खर्चाएगा करीब 20,000 रुपे यूरो रेल के एक हफ़ते के पास, साइट सींग और ब्रेकफेस्ट का खर्च करीब 35,000 रुपे यानि कुल मिलाकर आपका बजट होना चाहिए 55,000 रुपे प्रतिव्यक्ति लेकिन यूरो रेल में सफर करते हुए कुछ बातों का ख्याल जरूर रखना चाहिए अब अगर आप बेन यूरोपियन शेहरों के ओल वर्ड चाम में खो जाने को बेकरार है तो हम आपको ये भी बता दें कि बड़े ग्रूप्स में टूर पैकेजिस लेने पर आप और भी बेहतर डिसकाउंट्स का फायदा उठा सकते हैं